हेलो दोस्तों, Savi Mahali kitchen में आप सभी का स्वागत है। तो आज हम बनाने वाले हैं रबड़ी सेवई कटोरी, जो बहुत ही कम समय में बन जाती है और इसे बनाना भी बहुत ही आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। रबड़ी सेवई कटोरी बनाने के लिए मैंने यहाँ 100 ग्राम बारीकी वाली सेवई लिया है। अब हम हाथों से इसे इस तरह से क्रश कर लेंगे। आप इसकी जगह पे मोटी वाली जो सेवई आती है उसे भी आप ले सकते हैं। तो हमने सेवई को अच्छे से क्रश कर लिया है। तो अब हम फ्लेम को ऑन करेंगे और फ्लेम को लो टू मीडियम पे रख के सेवई को चलाते रहेंगे। सेवई को भूनने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। इसे मुश्किल से एक से दो मिनट चलाने के बाद आप देख सकते हैं कि जो सेवई है उसका कलर ब्राउन हो चुका है। तो अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच घी। घी को डालने के बाद अब हम सेवई को घी के साथ अच्छे से मिला देंगे। जब घी और सेवई अच्छे से मिल जाए तब हम क्या करेंगे कि फ्लेम को बिल्कुल लो कर देंगे और अब हम इसमें डालेंगे तीन बड़े चम्मच Condensed Milk. अगर आपके पास Condensed Milk नहीं है तो आप इसकी जगह हाफ कप चीनी भी इसमें आप डाल सकते हैं। Condensed Milk को अच्छे से मिला देंगे सेवई के साथ। जब Condensed Milk और सेवई अच्छे से मिल जाए, हमें इसे और ज़्यादा नहीं पकाना है। इसे बस स्टिकी जैसे आप देख सकते हैं इस तरह से ही हम इसे मिलाएंगे। अब हम फ्लेम को कर देंगे बंद। क्योंकि हम Sevai Katori बना रहे हैं तो यहाँ पे मैंने लिया है दो स्टील की कटोरी। तो मैंने दोनों कटोरी पे क्लीन रैप लगा दिया है। आप इसकी जगह पे अगर आपके पास सिलिकॉन मोल्ड है तो आप उससे भी बना सकते हैं। अब हम सेवई को कटोरी में डालेंगे इस तरह से। सेवई को कटोरी में डालने के बाद इस तरह से सेवई को प्रेस करेंगे ताकि ये कटोरी का अच्छा से शेप में आ जाए। हमें ये काम जल्दी जल्दी करना है क्योंकि अगर सेवई जो है ठंडी हो जाएगी तो ये कटोरी में अच्छे से सेट नहीं होगी। इसी तरह से दूसरे कटोरी को भी हम तैयार कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि हमने सेवई की कटोरियों को अच्छे से फैला दिया है। तो अब हम इसे फ्रीज़ में रख देंगे एक से डेढ़ घंटा के लिए ताकि ये जो कटोरी है वो अच्छे से सेट हो जाए। तो अब हम रबड़ी बनाएंगे। तो इसके लिए मैंने एक पैन लिया है, इसमें हम डालेंगे एक चम्मच कॉर्नफ्लोर और इसी के साथ डालेंगे हम हाफ कप Milk powder और इसमें हम डालेंगे हाफ कप काजू का पाउडर। मैंने नॉर्मल काजू को ग्राइंड कर लिया है और उसका पाउडर बना लिया है। रबड़ी में अच्छी सी फ्लेवर लाने के लिए इसमें हम डालेंगे हाफ चम्मच इलायची का पाउडर और इसमें हम डालेंगे हाफ कप चीनी। चीनी को डालने के बाद इसमें हम डालेंगे दो कप नॉर्मल टेम्परेचर का दूध, या फिर आप एक कप दूध ले सकते हैं और एक कप मलाई भी डाल सकते हैं। दूध को डालने के बाद सबको हम अच्छे से मिला देंगे ताकि इसमें कोई भी लम्स ना रहे। तो हमने सबको अच्छे से मिला दिया है। तो अब हम इसे फ्लेम पे चढ़ाएंगे। तो फ्लेम को ऑन करेंगे और फ्लेम को लो टू मीडियम पे रख के इसे एक से दो मिनट तक चलाते रहेंगे।
एक से दो मिनट चलाने के बाद आप देख सकते हैं कि जो रबड़ी है वो गाढ़ी हो चुकी है। तो अब हम इसमें डालेंगे थोड़े से ड्राई फ्रूट। ड्राई फ्रूट में मैंने लिया है पिस्ता और आलमंड, दोनों को इस तरह से बारीकी से काट लिया है, या फिर आप अपने पसंद के ड्राई फ्रूट भी इसमें डाल सकते हैं। तो रबड़ी को हम इससे ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि रबड़ी जो है वो ठंडी जब हो जाएगी तो और ज़्यादा गाढ़ी हो जाएगी। तो अब हम फ्लेम को कर देंगे बंद और इसे ठंडा होने देंगे। तो इधर हम चेक कर लेते हैं सेवई की जो कटोरी है, ये देखिए कितने अच्छे से सेट हो गई है और ये कितने ईज़िली से निकल भी जा रहे हैं। तो अब हम इसे प्लेट में रख देंगे इस तरह से। तो इसी तरह से दूसरे कटोरी को भी हम निकाल लेते हैं, ये देखिए। तो रबड़ी भी जो हमारी ठंडी हो गई है, तो अब हम रबड़ी को कटोरी में इस तरह से डालेंगे। तो आपने देखा ना इसे बनाना कितना आसान है। तो आप भी इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगा। इसे गार्निश करेंगे पिस्ता से ताकि देखने में और अच्छा दिखे। तो आप देख सकते हैं कि कितनी स्वादिष्ट और कितनी टेस्टी रबड़ी सेवई की कटोरी बनकर बिल्कुल तैयार है। तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करें।